पास हमने अपने लास्ट क्लास के पोर्शन में हमने सीखा था कि NUTRITION जो होता है हमारे पास, तो NUTRITION प्लांट्स का हमने पूरा कंप्लीट किया था, ठीक है। अच्छा स्नेहा, स्नेहा प्यारी बच्ची, जब मैंने लास्ट क्लास में लिखा था कि लाइट फेज हमारे पास होता तो लाइट फेज के अंदर कौन-कौन से इवेंट मैंने लिखवाए थे, कुछ याद आ रहा है? इवेंट, इवेंट थे ना,
सर पहले लाइट ट्रैप होती है।
ठीक है। फिर उसके बाद बिल्कुल सही, उसके बाद ट्रैप होने के बाद
सर उसके बाद सर फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होता है।
ठीक है, एंड देन
सर उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन्स है वो ईटीएस सिस्टम में जाके एटीपी बनाते हैं।
वेरी गुड, एटीपी बनाते हैं। और ना एक मॉलिक्यूल और होता है जिसका नाम होता है एनएडीपीएच, वो जो कि तुम्हें अभी करना नहीं है। एनएडीपीएच का मैंने क्या बताया था, nicotinamide adenine dinucleotide phosphate, nicotinamide adenine dinucleotide phosphate होता है इसका नाम। तो ये भी एक एनर्जी करेंसी होती है, ओके। तो ये हमारे पास निकला था। और फिर यही हाई एनर्जी कहाँ पे यूटिलाइज होती है, डार्क रिएक्शन में, राइट। और डार्क रिएक्शन तो आप लोगों को पता ही है क्या, जब CO2 H2 के साथ कंबाइन करके C six H twelve O six बनाता है, ग्लूकोज बनाता है। एम आई राइट प्रथम प्यारे प्यारे बच्चे? अरे no one is saying, ठीक है।
Yes sir.
अब देखो तुम लोगों को पता है कि भाई देखो ये अपने आप में, अ, ऑक्सीजन ले रहे हैं, right, oxygen, uh, sorry, sorry, oxygen देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड, अ, लेते हैं, क्योंकि प्लांट तो ये अच्छा काम करते हैं हमारे लिए, हमारे वेस्ट को लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को और ये ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। तो जरा मुझे एक बात बताओ, तो ऑफकोर्स ये लीव से लेते होंगे सब कुछ, तो ये लीव से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन निकालते हैं। तो लीव्स के अंदर क्या होता है हमारे पास, मेसोफिल सेल्स होते हैं। और जब हम उन मेसोफिल सेल्स को देखते हैं तो हमें ये पता चलता है कि मेसोफिल के अंदर हमारे पास एक स्ट्रक्चर होता है जिसका नाम होता है स्टोमेटा, ठीक है। और स्टोमेटा तो आप लोगों ने पहले से ही कुछ भी पढ़ रखा होगा, हल्का हल्का कुछ याद आ रहा है। तो स्टोमेटा हमारे पास वो स्ट्रक्चर है जो कि इसकी गैसेस एक्सचेंज में हेल्प करवाता है। तो स्टोमेटा कुछ कुछ इस तरीके से होते हैं, एक रफ डायग्राम जैसे सबने वो देखा होगा ना, क्या कहते हैं घर में जो बनता है, क्या कहते हैं उसे, आ, नाम भूल गया मैं उसका, राजमा, ठीक है।
राजमा।
तो ये राजमा जो होते हैं हल्के हल्के, तो ये इस तरीके से, तो ये हमारे पास क्या कहलाता है, ये एक स्टोमेटा का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो ये स्टोमेटास होते हैं। तो ये वाला जो बीच का पोर्शन होता है ये मेरे पास कहलाता है इस, अरे रुक जा मेरे भाई, तो इसे हम बोलते हैं स्टोमेटल पोर।
Guard cell.
तो ये पोर है, ठीक है, जो कि एक्सचेंज करवाता है। ये मेरे पास गार्ड सेल्स होते हैं, ठीक है, जो ओपन और क्लोज होते हैं। तो ये मेरे पास है गार्ड सेल्स, और इसके आसपास जो होता है वो मेरे पास क्या होता है प्यारे प्यारे बच्चों, ऐसे एपिथेलियल सेल्स बने होते हैं इसके आसपास, ठीक है, एपिथेलियल सेल्स। तो ये इसको सराउंड करते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। तो अब देखो ये हमारे पास पूरा का पूरा एक स्टोमेटा का स्ट्रक्चर है जो आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो अब तुम लोगों को पता है कि ये स्टोमेटा ओपन और क्लोज होते होंगे। देखो मोस्टली जो गैसेस होती है ना वो दोपहर के टाइम पे एक्सचेंज होती है मोस्टली, ठीक है, ऐसा नहीं कि रात को नहीं होगी। तो देखो ये मेरे पास स्वेल कैसे करते होंगे, आई I mean mean, देखो जितना भी वाटर होता है प्लांट के अंदर, तो ये पानी इन स्टोमेटा के अंदर भर जाता है। तो जब ये पानी स्टोमेटा के अंदर भर जाता है ना, तो इनकी ओपनिंग स्टार्ट हो जाती है, बीच में से ये स्ट्रक्चर ओपन होना स्टार्ट कर देता है जैसे इसके अंदर पानी भरने लग जाता है, ठीक है। और जैसे ही ये पानी को फिर से निकाल देते हैं, मतलब पानी को निकालने के बाद ये श्रिंक हो जाएगा। जैसे मान लो शिवांग ने बहुत सारा पानी पी लिया और ये एकदम गुब्बारे जैसा हो गया, एकदम फूल गया, एकदम बहुत ही ज्यादा, ठीक है, किसी ने मारा तो ये बॉल की तरह गोल गोल घूम के जा रहा है, इतना पानी पी लिया। लेकिन अब इसने क्या करा, मान लो इसको थोड़ी सी वॉमिटिंग हो गई तो इसने सारा पानी बाहर निकाल दिया, तो सारा पानी तो फिर से पतला हो जाएगा। तो जब भी स्टोमेटा स्वेल होते हैं तो ये ओपन अप हो जाता है, और जब भी श्रिंक होंगे तो वो फिर से क्लोज हो जाएगा। राइट एवरीबडी, श्रुति बानिक, अथर्व। तो इसका मतलब प्लांट्स, इफ आई राइट, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो, अ, प्लांट जो ऑब्टेन करते हैं ऑफ कोर्स वो एटमॉस्फेयर से लेंगे। So we can say that plants obtain carbon dioxide CO2 for the photosynthesis, I mean for photosynthesis. Photosynthesis means, photo means light, synthesis means making, right, uh, from the atmosphere. ये बात तो बच्चों बच्चों को पता है हमारे, ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जिसको नहीं पता, और जो, जिसको नहीं पता है I am really sorry for that. अब कार्बन डाइऑक्साइड जब प्लांट के अंदर एंटर करती है तो वो किसके थ्रू एंटर करती है? अनिमेश। अनिमेश तुम इतना हिल के रहे हो टेढ़े मेढ़े, तुम्हारा कैमरा कभी उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है।
सर मैंने कैमरा पकड़ रखा है, मेरा कैमरे के पीछे स्टैंड नहीं है।
अरे तो भाई, तो भाई कहीं, तो भाई कहीं पे वॉल वॉल पे स्टैंड कर लो कुछ, कब तक पकड़ के रखोगे ऐसे, थक नहीं जाओगे? ठीक है, तो यस, तो थ्रू दी पोर्स, और इन पोर्स को हम क्या बोलते हैं? इन पोर्स को हम बोलते हैं स्टोमेटा। बदतमीजी नहीं। तो ये हमारे पास है स्टोमेटा। तो स्टोमेटा क्या होते हैं हमारे पास? पोर्स होते हैं जो कि मेसोफिल लीव्स के अंदर होते हैं, राइट, जो कि ओपनिंग और क्लोजिंग करवाते हैं, राइट। याद रहेगा एवरीबॉडी। तो देखो अब हमने ना देखा है कि अगर ये मेरे पास एक लीव है, लीव मतलब पत्ती है, ठीक है, तो पत्ती का जब तुम छोटा सा पोर्शन निकालते हो तो हमारे पास जब हम इसे माइक्रोस्कोप में देखते हैं ना, तो ये मेरे पास कुछ कुछ इस तरीके से दिखता है कि यहाँ यहाँ पे तो ठीक है एपिडर्मिस के सेल्स हैं, यहाँ यहाँ पे, यहाँ पर भी मेरे पास एपिडर्मिस के सेल्स हैं, ऊपर ऊपर की लेयर हुई ना ये। तो ये, अ, लीव इतनी पतली होती है, लेकिन जब तुम उसको देखते हो माइक्रोस्कोप में तो हमारे पास वो दिख कर आते हैं कि ये यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट है, और यहाँ यहाँ पे ये मेरे पास क्या रखे हुए हैं, यहाँ यहाँ पे इस साइड इस साइड ये है मेरे पास स्टोमेटा, यहाँ यहाँ पर, यहाँ यहाँ पर मेरे पास स्टोमेटा होते हैं। तो ये स्टोमेटा ही क्या करवाते हैं मेरे पास, ओपनिंग और क्लोजिंग करवाते हैं। तो ये वाली लोकेशन है स्टोमेटा की, ठीक है, जो कि ओपन और क्लोज होती है। तो ये हमारे, और ये क्या है मेरे पास, ये क्लोरोप्लास्ट है जहाँ पे क्लोरोफिल होता है, क्योंकि यही तो फोटोसिंथेसिस करवाएगा, तो दिस इज क्लोरोप्लास्ट, ठीक है भाई। और ये एपिडर्मिस की लेयर है ऊपर ऊपर, ये तो पढ़ा ही होगा प्लांट के
Should we start writing this?
What?
क्या है?
सर लिखना है?
हाँ भाई, और क्या कर रहे हो तुम?
सर लिखना है?
हाँ हाँ बिल्कुल मेरे साथ चलो, सब मतलब सबका साथ और सबका लिखना जरूरी है, ठीक है। तो सब जैसे जैसे मैं लिखता जा रहा हूँ वैसे वैसे सब लिखते जाओ, ठीक है, और समझते भी जाओ, सारे सेंसेस ऑन रखो अपने, ठीक है। तो ये जो मैंने इतना हिस्सा बनाया है, ये छोटा सा, ये यही है, ये जो इस साइड तुम देख पा रहे हो, ये माइक्रोस्कोप में जब देखोगे तो ये दिखेगा तुम्हें। तो लीव के अंदर ये लीव का सेक्शन है छोटा सा जो तुम देख रहे हो, और उसके अंदर ये जो छोटा सा पार्ट है ये ये रहा, ठीक है, ऐसे, ठीक है राशि बहन। तो बताओ, तो लीव सेक्शन जब हम देख रहे हैं तो ऊपर ऊपर क्या है, स्टोमेटा या क्लोरोप्लास्ट? ऊपर ऊपर,
क्लोरोप्लास्ट
वेरी गुड। और नीचे नीचे क्या है फिर? स्टोमेटा, ठीक है।
STOMATA.
तो स्टोमेटा देखा जाए तो ये बताओ एपिडर्मिस के ऊपर प्रेजेंट होता है, क्या मैं ये बोल सकता हूँ? नीचे वाली लेयर भी तो एपिडर्मिस है, तो एपिडर्मिस के ठीक ऊपर ही तो है। देखो ये भी एपिडर्मिस की लेयर है और एपिडर्मिस के ठीक ऊपर ही तो है। So can I say that stomata are located on the epidermis layer of the leaf? किसी को कुछ नहीं बोलना है, चुपचाप रहो, गर्मी बहुत हो रही है ना, बोलने का मन भी तो नहीं करता।
Yes sir. Yes sir.
और वे मैं कुछ मीम देख रहा था, वो सही एकदम मीम बनाया जिसने बनाया है, क्योंकि एकदम लेजी बच्चे हो, महा लेजी बच्चे, और तुम में से कोई है तो जब तुम्हें एक बात पता है कि तुम लेजी हो तो तुम एक्टिव क्यों नहीं रहते हो? मीम मीम बनाने के लिए नंबर वन हो, लेकिन जब पढ़ने की बारी आए तो को, तो कोई मतलब उसको चेंज नहीं कर सकते, जो, जो माहौल है उसको वैसे ही रहने दोगे। एक्टिव रहो, एक्टिव एक्टिव काम करो, चुपचाप रहते हो, एकदम नींद आ रही है, पूड़ी खा रहे हैं, समोसे खा रहे हैं, ब्रेड पकौड़ा खा रहे हैं, लेजी। पता नहीं आजकल की जनरेशन इतनी लेजी कैसे है। हमारे टाइम पे हम इतना एक्टिव रहते थे, हम तो चाहते थे कि टीचर हमें पाँच पाँच छः छः घंटे पढ़ाएँ और हम बस बोलते रहें, टीचर भी बोलता रहे, हम दिन रात बस पढ़ते रहें। और आजकल की जनरेशन एक घंटे में ही आते ही ऐसे है, हेलो।
सर आपके में ऑनलाइन क्लास नहीं होती ना सर।
बट स्टिल, स्टिल जो ऑनलाइन ऑनलाइन से कोई मतलब नहीं है, ये सब तो है बस पढ़ने का एक जज्बा होना चाहिए, कोई जज्बा है ही नहीं, जबरदस्ती पढ़ रहे हो बस क्योंकि पेरेंट्स को पढ़ा।
और पाँच घंटे पढ़ नहीं सकते सर खेल सकते हो पाँच घंटे बोलो तो।
हम्म, शट अप एवरीबॉडी।
एपिडर्मिस लेयर के आगे क्या लिखा है? Epidermis layer of layers.
Oh sorry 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 sorry, मेरे गलती हो गई, मेरे मुंह से निकल गई भैया। तो ये है लीव्स, लीव्स, ओके ठीक है, leaves, leaves, epidermis layer of leaves. तुम बातों में फंसा लेते हो ना मुझे, बातें करने में इतने नंबर वन है इस बैच के बच्चे। तो ये हमारे पास है epidermis layer of leaves, okay leaves. भाई इंसान हूं मैं भी, मैं कोई रोबोट थोड़ी हूँ जो गलती नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये चीज याद रहेगी एवरीबॉडी।
Yes sir.
ओके, तो ये हमारे पास STOMATA है। यस, अब ये बताएगा पार्थ, प्यारे प्यारे बच्चे। तो एक बात बताओ पार्थ कि हमारे पास ये जैसे STOMATA है, राइट?
Yes sir.
तो ये जो STOMATA है, तो ये STOMATA ओपन अप कब होता होगा, क्या लगता है?
सर जब इसमें अ, पानी जाता है।
हाँ, जब इसके अंदर वाटर वेपर फिल हो जाते हैं, वाटर फिल हो जाता है, right?
Yes sir.
Okay, very good. तो बताओ ये STOMATA के अंदर जो बीच में स्ट्रक्चर है जो कि ओपन और क्लोज होता है, इसे हम क्या बोलते हैं? Stomatal pore, stomatal pore.
Sir
Sir
Okay, तो
yes sir.
four.
बहुत सारे स्टोमा मिलके स्टोमा बनाते हैं, या मतलब ये जो मेरे पास स्टोमा है, it is composed of a pore. एक सेकेंड, तो ये मेरे पास क्या है, this pore is surrounded by how many guard cell everybody? Surrounded by how many guard cell? एक, दो, Very good, प्यार से प्यार से, टेक it easy.
Sir two.
Okay, लेकिन कुछ बच्चे हैं जो बहुत अच्छे हैं, बहुत ही एक्टिव रहते हैं, एकदम ऐसा लगता है कि एकदम युद्ध लड़ने जा रहे हैं, वो बहुत अच्छा लगता है मुझे। एक्टिव बच्चों का स्वागत है, ठीक है, वेरी गुड। तो देखो ये जो गार्ड सेल्स होते हैं ये एक्चुअली में किडनी शेप के होते हैं, ठीक है, किडनी शेप, क्योंकि किडनी भी तो ऐसी होती है। तो ये गार्ड सेल जो है ना ये किडनी शेप के होते हैं, और ये ज्यादातर देखा गया है डाइकॉट के अंदर। डाइकॉट का मतलब क्या होता है, पढ़ा होगा ना नाइन्थ क्लास में, डाइकॉट जैसे मूंगफली होती है, मूंगफली को दो हिस्सों में तोड़ोगे तो वो डाई, हाँ जी मैम बोलिए।
सर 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 स्टोमा में एक ही पोर होता है।
क्या?
स्टोमा में एक सिंगल पोर होता है।
हाँ हाँ, एक STOMATA के अंदर एक ही पोर होता है, ठीक है। एक पूरा जो मैंने बनाया है ये पूरा एक STOMATA है मैम, तो इसके अंदर एक ही तो पोर होगा। एक बच्ची कह रही नहीं यहाँ पर भी तो है, ये रहा देखो, एक ये रहा, एक ये रहा और एक ये रहा और एक बीच में तो है ही है। ऐसा है क्या? अरे भाई ये सब पोर नहीं है, बीच वाला होता है बस पोर, ठीक है। ये ऐसे तो सिर्फ बीच वाला है पोर, ठीक है। एल आई सी का वो नहीं है ये लोगो, लाइफ के बाद भी लाइफ के साथ भी, तो बस बीच में बनाना है ऐसे। तो ये हमारे पास क्या है, तो गार्ड सेल जो होते हैं वो किडनी शेप के होते हैं डाइकॉट के अंदर, ध्यान रखना सारे बच्चे। और ये किस चीज में हेल्प करते हैं, what is the main function of, uh, what is the main function of stomata? Gaseous exchange, primary function, Main function, main function.
Exchange of gas.
तो जो मेरे पास मेन फंक्शन है गार्ड सेल का, वो होता है गैस को एक्सचेंज करवाना, ठीक है एवरीबॉडी। और ये एक्सचेंज कैसे करवा पाते हैं, तो इसका मतलब ओपनिंग एंड क्लोजिंग कैसे होगा हमारे पास, तो ओपनिंग, ओपनिंग कब होगी, जब वाटर इन आएगा या फिर एग्जिट होगा?
Sir जब वाटर आएगा तभी तो वो
वेरी गुड, तो वो स्वेल हो जाएगा, और स्वेल होगा तो वो मेरे पास, अ, ओपन अप हो जाएगा। लेकिन क्लोज कब होना चाहिए फिर?
जब वाटर अंदर नहीं होगा सर.
जब बाहर जाएगा, ठीक है, तो एग्जिट ऑफ वाटर, और ये क्या कर जाएगा मेरे पास, श्रिंक कर जाएगा, ठीक है प्यारे प्यारे बच्चों।
यस.
तो ये याद रखना है आप लोगों को। तो ये हमारे पास पूरा का पूरा एक कंटेंट है, इंपॉर्टेंट कंटेंट है, सब लोगों की नजर इस पे होनी चाहिए। Yes please note it down. देखो हमारे पास ना एंजियोस्पर्म्स होते हैं जो कि हाईली एडवांस टाइप के प्लांट होते हैं। तो ये हाईली एडवांस टाइप के जो प्लांट होते हैं, ये मेरे पास क्या होता है, तो एक मेरे पास होता है मोनोकॉट, एक मेरे पास होता है डाइकॉट। डाइकॉट का मतलब क्या होता है, उनके पास दो कॉटिलिडॉन होते हैं। जैसे मूंगफली, मूंगफली को तुम तोड़ते हो तो वो दो हिस्सों में बढ़ती है, एक हिस्सों में बढ़ती है, दो में ना, तो वो दो कॉटिलिडॉन है।
सर दो।
लेकिन गेहूँ, गेहूँ देखा है कभी, गेहूँ का बीज जिससे आटा बनता है, निकालते हो तुम लोग ऐसे गोल गोल घुमा के चक्की, तो आटा डा-, वो डालते हो ना गेहूँ उसमें, तो जो एक गेहूँ का बीज होता है तो वो दो हिस्सों में बटेगा या एक में ही रहता है, एक में ही रहता है, उसे बोलते हैं मोनोकॉट। तो जिसके अंदर दो कॉटिलिडॉन वो डाइकॉट, जिसके अंदर एक वो एक सिंगल कॉटिलिडॉन, ठीक है। तो डाइकॉट के अंदर ध्यान रखना है। एक मोनोकॉट के अंदर ना एक बेल शेप का डाई वो होता है, बेल शेप। डंबल देखें, डंबल, डंबल जो लोग उठाते हैं, ठीक है।
यस सर यस सर
एक, एक होते हैं लड़कियों वाले dumbbell, लड़कियों वाले डंबल जो बहुत ही हल्के से होते हैं, हवा हवाई जैसे, लड़कियाँ उसे उठाती हैं जिम के अंदर, देखा होगा ना,
Sir sir
हाँ सर।
बहुत ही हल्के से होता है वो, नेग्लिजिबल बस वो है। तो, तो वो जो होता है उसे हम बोलते हैं डंबल शेप। तो ये डंबल शेप के किसमें होते हैं, मोनो, ठीक है। तो देखा होगा, एक दिन मैंने श्रुति को देखा था, वो उठा रही थी, कह रही सर ये बहुत हाँ, मतलब बहुत ज्यादा हैवी है, और मैंने देखा, मैंने बस फूंक मारी, वो वैसे वहाँ से वहाँ चली गई, ठीक है। तो इसका मतलब, तो मोनोकॉट के अंदर कैसे होते हैं, डंबल शेप, लेकिन डाइकॉट के अंदर, डाइकॉट के अंदर अरे bean shape, kidney shape,
Sir di शेप
मूंगफली शेप।
ठीक है।
होगी सर।
तो वेरी गुड, यस। तो अब हम अपना यही स्टोमेटा का ओपनिंग एंड क्लोजिंग एक बार देख लेते हैं। वैसे तो देखो मैंने समझा दिया है, I know that, but still, still एक बार तुम देख लोगे तो तुम्हें थोड़ा सा और बेटर वे में समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एक्सचेंज ऑफ गैसेस है और ये सब लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो जस्ट वन सेकेंड, यस, कुछ बच्चे यहाँ पे ऐसे हैं, उनको कितना भी बोल लो वीडियो ऑन करने के लिए, लेकिन मजाल क्या वो टस से मस हो जाए, उनको फर्क ही नहीं पड़ता सर क्या बोल रहे हैं, उनको कोई मतलब नहीं है। Just give me one minute.
sir network issue की वजह से ऑफ कर
Okay okay, चलो जिनको थोड़ी सी दिक्कत है, जिनका नेटवर्क वीक है, तो चलो उनका कोई बात नहीं, ठीक है। ओके, तो अथर्व, तो ये गैसेस एक्सचेंज के लिए कौन, कौन रिस्पॉन्सिबल है? अथर्व,
Sir stomata.
Very good. और ये जो स्टोमेटा है हमारे पास, ये ओपनिंग और क्लोजिंग करते हैं। अगर मान लो ओपन हो गया तो इस टाइम पे गैस एक्सचेंज हो रही है या नहीं हो रही है इस टाइम पर? अगर ओपन हो गया स्टोमेटा तो ऑफ कोर्स हो रही है।
सर नहीं हो रही।
अरे भाई गेट खुल गया है, हाँ भाई गेट खुल गया है, तो गेट खुल गया तो चोर आएँगे जाएँगे, तुम लोग भी आओगे जाओगे, तो गैस एक्सचेंज हो रही है।
अच्छा हाँ सर वो ले रही है। हाँ सर वो ले रही है।
लेकिन जब क्लोज हो गया तो कौन सा चोर अंदर आता था जरा बताना एक बार, जब गेट बंद है तो। ठीक है श्रुति, वो बात अलग है, श्रुति बालकनी से कूद जाती है, लेकिन वो अलग बात है, ठीक है, लेकिन ऐसा यूजुअली नहीं होना चाहिए, ठीक है।
ऐसा।
तो अब मैं एक बार यहाँ पे एक बार ऐसा हुआ था, इसको पता नहीं कहाँ से मोमोज की स्मेल आई, एकदम खिड़की से छलांग मार के दूसरे घर से मोमोज चुरा के लिए, ठीक है। तो चलो वो पर्सनल स्टोरी है, इसने मेरे को मना किया था बताने के लिए, ठीक है, मैं नहीं बता रहा। तो ठीक है भाई, आई के सब लोगों के स्क्रीन पे एक वीडियो आई होगी किसी, मतलब जो स्टॉप हो रखी है राइट now. सब
Yes sir.
Yes sir.
लोग इस Video को थोड़ा सा सब लोग ध्यान से देखेंगे, ठीक है। एक second just,
Most of the transpiration takes place through stomata are microscopic parts consisting of two kidney-shaped guard cells.
मेरी आवाज नहीं है ये, कुछ बच्चे कह रहे हैं हो भी नहीं सकती, shut up,
In stomatal transpiration, water vapor moves through the stomata of leaf.
No sir आपकी जैसी।
Water absorbed by the roots rises through the stem and reaches the tissues of the leaves through veins.
तुम चुप रहोगे, मिलो बेटा, तुम, तुमको बताएँगे अच्छे से।
A large number of spongy mesophyll cells in the leaf have
देख रहे हो ये वाला structure, जैसे कि मैंने बताया था कि लीव्स के अंदर मेसोफिल सेल्स होते हैं और ऊपर ऊपर एपिडर्मिस की लेयर होती है, तो ये मेसोफिल्स के अंदर हमारे पास इस टाइप से स्ट्रक्चर दिखते हैं, ठीक है। ये वाला डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, this is very much important, ठीक है। तो ये कभी-कभी एग्जाम में सीधे बना हुआ आता है और तुम्हें आइडेंटिफाई करना होता है, ठीक है। तो
the surfaces exposed to the intercellular spaces. The surfaces of the cells give out some of the water, which forms a thin film. The water from this film evaporates and the water vapor formed saturates in the intercellular spaces. This vapor then diffuses into the other connecting intercellular spaces and finally reaches substomatal space from where it escapes out through the stomata. Stomata are absent in the submerged hydrophytes, that is, Hydrilla, Vallisneria.
Yes, ये जो अभी तुमने देखा, एक्चुअली जो हमारे पास कुछ प्लांट होते हैं पानी वाले प्लांट, तो पानी वाले प्लांट का एक एग्जाम्पल होता है हाइड्रिला एंड वेलिसनेरिया।
Mechanism
तो भाई वो तो पानी के अंदर है, तो वो पानी के अंदर ऑक्सीजन कैसे लेंगे, उनको तो वाटर वाली ऑक्सीजन लेनी होती है, जैसे मछली लेती है ना गिल से, तो ये तो मछली मतलब वाटर के थ्रू लेंगे, वाटर के थ्रू एक्सचेंज करेंगे गैस को, तो इसलिए इनके पास इसकी जरूरत है ही नहीं। तो इसलिए इनके पास तो एस्टोमेटा कहाँ पे एब्सेंट रहते हैं, वाटर प्लांट के पास, ठीक है। जो टेरेस्ट्रियल प्लांट होते हैं उनके पास होता है ये सिर्फ। Got it everybody?
Yes sir.
of opening and closing of stomata. Transpiration occurs as long as the stomata are open.
मैं समझाऊँगा ट्रांसपिरेशन क्या होता है।
It stops when they are closed. Open and closed stomata.
Closed stomata, flaccid guard cell, stoma closed, stoma open, turgid guard cell, thick
turgid guard cell का मतलब होता है जब किसी स्टोमेटा के अंदर पानी भर जाता है तो अंदर से बहुत हाई प्रेशर लगता है। जब भी कोई सेल एकदम स्वेल कर जाता है ना तो उस सेल को बोलते हैं turgid guard cell. Turgid, turgid का मतलब मोटा हो जाना, बहुत ज्यादा हाई प्रेशर लग जाना। अगर मान लो होली हो रही है, मान लो खुशी ने गुब्बारा फुलाया मान लो, ठीक है, इसने देखा कि बाहर कोई जा रहा है जो इसको चुड़ा के गया है, तो इसने सोचा बेटा भी बताती है, तो इसने गुब्बारे में पानी डाला और गुब्बारे को सोचा कि जितना ज्यादा पानी डालूँगी उतना चोट लगेगा उसे, तो इसने गुब्बारे को इतना फुला दिया, इतना फुला दिया कि अब बस जरा सा इसने और फुलाया तो वो खुद ही फट जाएगा। तो अब जो इस टाइम पे प्रेशर बन रखा है अंदर अंदर से बोलते हैं टर्जिड बैलून। टर्जिड, टर्जिड का मतलब पानी एकदम मैक्सिमम फिल हो चुका है या नहीं, मैक्सिमम फिल हो चुका है, तो उस टाइम पे बोलते हैं turgid guard cell.
cell wall, thin cell wall. The opening and closing of stomata depend upon the turgid or flaccid state of guard cells. When the guard cells are in the flaccid state,
Flaccid का सिंपल इसका अपोजिट है, अगर गुब्बारा बिल्कुल ही पिचका हुआ है जिसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं है तो वो फ्लैसिड था, ठीक है। तो अगर स्टोमेटा पूरा भरा हुआ है पानी से, this is called turgid, और अगर बिल्कुल भी नहीं है इसे बोलते हैं फ्लैसिड, ठीक है। ये तुमने अगर नाइन्थ क्लास का एक चैप्टर पढ़ा हो सेल, वहाँ पे ये सब पढ़ा था, याद आया? हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। तो High, hypo के अंदर टर्जिड होता है और हाइपर के अंदर, अ, फ्लैसिड होता है, ये बच्चों को याद होगा।
Yes sir. फ्लैसिड होता है।
stomata aperture closes.
Yes sir.
During daytime, as a result of photosynthesis, as the guard cells have chloroplast,
देख पा रहे हो जमीन से पानी आ रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड atmosphere से आ रहा है।
concentration of carbohydrates rises, leading to osmotic uptake of water by the guard cells to swell. Since the wall of guard cells towards stomatal opening is thick, while outer convex wall is thin, inflow of water in the guard cells causes them to bulge outwards, thus widening the stomatal opening. When the osmotic pressure of the guard cells
ये बस इतना ध्यान रखना है कि हमारे पास, अ, ओपनिंग एंड क्लोजिंग सिर्फ और सिर्फ वाटर के फ्लो होने से होती है, ठीक है। तो I hope सब लोगों को वाटर का एक्सप्लेनेशन यहाँ पे समझ में आ चुका होगा, ठीक है।
Yes sir.
अब देखो हमारे पास ना एक चीज है, बस छोटी सी चीज है कि ये होता कहाँ पे। तो तुम लोगों को पता है जब तुम नाइन्थ क्लास के अंदर तुमने एक चीज पढ़ी थी कि प्लास्टिड, प्लास्टिड का मतलब होता है क्लोरोप्लास्ट, राइट। तो क्लोरोप्लास्ट का जो स्ट्रक्चर होता है ना, तो उसके अंदर देखो वो ना इस तरीके से होता है क्लोरोप्लास्ट। तो ये हमारे पास एक ग्रीन ग्रीन स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो एक ना single coin like structure, coin, coin, एक ही कॉइन जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो एक सिंगल कॉइन को हम बोलते हैं थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन, थायलाकॉइड। तो एक सिंगल कॉइन को हम बोलते हैं थायलाकॉइड मेम्ब्रेन। और ऐसे ही बहुत सारे कॉइन का जो स्टैक ऑफ कॉइन है, कॉइन का पूरा का पूरा बंडल, इसे हम बोलते हैं ग्रेना। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं ग्रेना, और ग्रेना किससे मिलकर बना है? थायलाकॉइड से। तो ये आपस में बहुत सारे होते हैं और ये आपस में वेल कनेक्टेड भी होते हैं, जिसे हम बोलते हैं मतलब ये तो चलो ग्रेना हो गया, इसके अंदर एक लिक्विड भरा होता है जिसको हम बोलते हैं स्ट्रोमा। एक लिक्विड भरा होता है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं स्ट्रोमा। तो ये हमारे पास वो साइट है जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होती है, क्योंकि पूरा क्लोरोफिल से भरा होता है, तो यही वो साइट है। तो ये मेरे पास क्लोरोप्लास्ट है जहाँ पे पूरा का पूरा फोटोसिंथेसिस टेक प्लेस होता है। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो स्टैक ऑफ कॉइन्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं? ग्रेना। जो एक सिंगल कॉइन है उसे क्या बोलते हैं? थायलाकॉइड मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन, ठीक है। और जो लिक्विड भरा हुआ है इसे हम क्या बोलते हैं? This is called stroma, जो लिक्विड भरा हुआ है। और यही जो कॉइन होते हैं ये मेरे पास क्लोरोफिल से भरे होते हैं, और यहीं पर ही मेरे पास क्या होती है? फोटोसिंथेसिस, ठीक है। तो ये एक मेरे पास क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर है जो कि प्लास्टिड के अंदर लिया जाता है। याद करो तुम बोलते थे क्लोरोप्लास्ट हेल्प इन फोटोसिंथेसिस, तो ये क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम है जो तुम्हें याद रखना है। ऑफकोर्स ये दो लेयर होती हैं एक्चुअली में, outer layer and inner layer, ठीक है। ऑल्दो ये एनसीईआरटी में है नहीं, इसलिए मैं ज्यादा डिटेल में नहीं ले रहा हूँ, ये फाउंडेशन में आता है वैसे, ठीक है। तो बस थोड़ा सा ही तुम्हें करना है, याद रखना ये कछुआ नहीं है कि सर इसकी मुंडी तो बना दो, बस क्लोरोप्लास्ट है ये, ठीक है एवरीबॉडी। तो याद रखना है सबको। तो एक सिंगल कॉइन लाइक स्ट्रक्चर क्या होता है? थायलाकॉइड।
सर ये बनाना
और ये हाँ भाई जितनी भी चीजें मैं लिख रहा हूँ सब बनानी है, ठीक है, जितनी भी चीजें। और अपने हाथ को, अपने माइंड को ओपन रखो और हाथ चलाते रहो जल्दी जल्दी, ठीक है भाई। तो ये तो हुआ हमारे पास यहाँ पे पूरा का पूरा प्लांट के बारे में, और रिएक्शन मैंने लिखवाई दी थी, ठीक है भाई। एरिल, एरिल
यस सर
वो जो फोटोसिंथेटिक रिएक्शन थी, तो वो क्या, क्या हुआ था उसमें? कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन हुआ था या ऑक्सीडेशन हुआ था?
सर क्या?
कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज बना था, याद है सर? तो वो क्या था, रिडक्शन था या ऑक्सीडेशन था?
हाँ हाँ।
हाँ
अब
अप,
नहीं नहीं नहीं। अ,
अच्छा आ कर रहे थे, ओके। पार्थ तुम्हें पता है? हे पार्थ, वेरी गुड, शाबाश यार।
सर रिडक्शन हुआ था।
सर मैं बना रहा था।
चलो अच्छा अच्छा बना रहे थे भाई। मेरे पास सारे बच्चे ध्यान रखेंगे, CO2 और H2O जो होता है हमारे पास प्लांट लेता है, राइट। तो ये CO2 और H2O से मेरे पास क्या बनता था? C six H twelve O six, और ये बनता था ऑक्सीजन। तो जरा देखो कार्बन डाइऑक्साइड में हाइड्रोजन का एडिशन हुआ और इस H2O में से सिर्फ O बचा, तो H2 का लॉस हुआ। तो H2 का लॉस क्या होता है? ऑक्सीडेशन ही तो होता है। और ये वाला पोर्शन क्या हुआ? रिडक्शन। तो बताओ ये मेरे पास एक पूरी की पूरी रेडॉक्स रिएक्शन हुई या नहीं हुई?
रिडक्शन। यस सर
भाई रेडॉक्स का मतलब क्या होता है? ये Uroswati, Uroswati, what is redox?
सर जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों साथ में टेक प्लेस करते हैं।
वेरी गुड, शाबाश सरस्वती। तो ये हमारे पास का, और इंपॉर्टेंट क्या है मेन रिडक्शन, क्योंकि मेरा ग्लूकोज बनकर आ रहा है कार्बन डाइऑक्साइड से। अच्छा, इस रिएक्शन को शोएब हाई एनर्जी चाहिए होती है या लो एनर्जी चाहिए होती है?
Sir high energy.
Very good, शाबाश, ठीक है। तो यहीं पर ही हमारे पास प्लांट का NUTRITION होता है समाप्त, ठीक है एवरीबॉडी। अब यहाँ पे हम आ रहे हैं अपना, अच्छा मैंने AMOEBA PARAMECIUM बता दिया था एवरीबॉडी?
No sir.
अरे
नो सर।
क्या बोल रहे हो सीरियसली?
नो सर, नहीं पड़ा।
No sir.
अच्छा,
सर वो उसका क्या नाम है वो एक सिक्के से का?
थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन, थाइलाकॉइड, ये स्ट्रोमा है जो लिक्विड फील्ड होता है इसके अंदर, ठीक है, और ये पूरा पूरा एक क्लोरोप्लास्ट है। तो सब बच्चे ध्यान रखेंगे, ये हमारे पास क्या होता है, एक सिंगल कॉइन लाइक स्ट्रक्चर जो होता है, ये एक सिंगल कॉइन, सिंगल कॉइन को बोलते हैं थाइलाकॉइड, और ऐसे बहुत सारे कॉइन को बोलते हैं हम अपना ग्रेना, ठीक है एवरीबॉडी। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? देखो भाई अब हम अपना आ रहे हैं एनिमल वाले पार्ट पे, ठीक है। आई मीन अभी तो एनिमल स्टार्ट नहीं, लेकिन हम AMOEBA पे आ रहे हैं सबसे पहले। तो हेडिंग डालें NUTRITION इन AMOEBA। देखो सारे बच्चे ध्यान रखेंगे, ठीक है। हमारे पास कभी भी NUTRITION होता है ना, तो NUTRITION एक्चुअली ना पाँच स्टेप के अंदर डिवाइड होता है, ठीक है। तो सबसे पहला जो स्टेप होता है उसे हम बोलते हैं इंजेशन। सो इंजेशन का मीनिंग क्या होता है, जैसे मान लो शोएब गया कि यार पढ़ पढ़ के बोर हो गए, चलो एक काम करते हैं डोमिनोज चलते हैं। तो डोमिनोज में इसने पूरा पिज्जा लिया जो कि कटा हुआ भी नहीं था, इसने पूरा पिज्जा एक साथ सीधे एकदम माउथ में, एकदम माउथ ऐसा हो गया एकदम गोल गोल, ठीक है, जैसे होता है ना टॉम एंड जेरी में, तो पूरा का पूरा एक साथ अंदर। तो ये जस्ट जो इंगल्फिंग हुआ, जस्ट पिज्जा को एकदम माउथ में ले लेना, खाने को एकदम माउथ में लेना, इसी को हम क्या बोलते हैं, इंजेशन। तो खाने को सीधे एकदम मुँह के अंदर लेना, this is called ingestion. Ingestion बहुत ही छोटा सा प्रोसेस है। जैसे राशि भी क्या करी, एक बार बर्गर लेने, बर्गर खाने गई, ठीक है, वो जो आता है बर्गर किंग का, तो सीधे एकदम एक ही बर्गर लिया और सीधे एकदम अंदर, एकदम बिल्कुल नो मूवमेंट, सीधे बस मुँह के अंदर आ गया। अभी कुछ नहीं करना है, अभी थोड़ा सा टेस्ट तो लेना, तो फील आती है ना एकदम टेस्ट की, तो इसने बोला दो मिनट टेस्ट लेने दो, तो एकदम अभी वो मुँह के अंदर ही है। तो ये क्या है, दिस इज कॉल्ड इंजेशन। तो engulfing of food into the mouth, this is called ingestion. Got it everybody? अब दो मिनट बाद इसने मुँह को चलाना स्टार्ट किया धीरे करके, हम्म, ठीक है। तो अब जब मुँह चलाना स्टार्ट करेंगे तो ऑब्वियसली बात है तीथ, तीथ उसको कट करेंगे छोटे छोटे पीसेस में, सलाइवा निकल के आते नहीं आता, सलाइवा वो जो लिक्विड लिक्विड सा होता है माउथ के अंदर निकल के आता है ना, जब तुम देखते हो कोई गोलगप्पे खा रही है कोई, तो माउथ में निकल के आता है।
Yes.
मान लो एक दिन खुशी खा रही थी गोलगप्पे एकदम तीखे वाले, भैया और तीखे दो ना, एकदम से वहाँ से राशि गुजर रही थी, राशि के मुँह में एकदम बहुत सारा पानी आ गया। तो इसने बोला कि और भाई ये मतलब, तो मतलब पानी आ जाता है यूजुअली सबके, ऐसा कुछ बात नहीं है। तो वो जो उसे बोलते हैं सलाइवा, उसके अंदर होते हैं बहुत सारे एंजाइम्स, ठीक है, तो भी बताऊँगा। तो यहीं से इसका मतलब माउथ से मेरे पास डाइजेशन होना स्टार्ट हो जाता है और ये पूरे बॉडी तक चलता है, जो पूरा का पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, तो डाइजेशन सबसे बड़ा प्रोसेस है।
इंजेशन के बाद डाइजेशन स्टार्ट हो गया माउथ से, फिर जाएगा पूरी बॉडी में, स्टमक के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर, तो पूरा खाना डाइजेस्ट हो चुका है। अब डाइजेस्ट का मतलब बड़े-बड़े पार्टिकल से छोटे-छोटे पार्टिकल बन चुके हैं। अब क्या होगा, तुम्हारे अंदर बॉडी के अंदर ना एक वेलाई टाइप का स्ट्रक्चर आता है, जो कि खाने, देखो खाना पेट में ही रहता है या पूरे बॉडी पार्ट्स के अंदर जाएगा, जरा बताओ। फिंगर, हैंड, लेग्स सब में जाएगा नहीं जाएगा?
सर बॉडी पार्ट्स में जाए।
बिल्कुल जाएगा। तो इसीलिए अब जितना भी खाना एब्जॉर्ब हुआ है तो बताओ एब्जॉर्प्शन होना चाहिए नहीं होना चाहिए उसका एब्जॉर्प्शन? तो पेट से तो जितना भी 100% खाना खाया तो 40, 50, 60% जितना एब्जॉर्ब होना है वो बॉडी में जाएगा।
यस
कभी-कभी तूने सुना होगा कोई बोलता है कि देखिए ना डॉक्टर साहब ये इतना खाते हैं लेकिन इनके शरीर को लगता ही नहीं है कुछ भी। तो वो ऐसा क्यों बोलते हैं? क्यों? क्योंकि भाई उनकी बॉडी इस टाइप की, वो खाते बहुत है लेकिन एब्जॉर्प्शन बहुत कम होता है। तो बॉडी में एब्जॉर्प्शन कम हो रहा है तो पतले के पतले ही तो रहोगे। जैसे वही मैं क्लास के अंदर देख पा रहा हूँ मोस्टली बच्चे पतले हैं। क्यों? क्योंकि अभी तुम्हारा एब्जॉर्प्शन का लेवल इतना ज्यादा नहीं है। लेकिन जैसे तुम एक बार 25 क्रॉस करोगे तो तुम्हें पता ही है तो एब्जॉर्प्शन का लेवल ऐसा बढ़ेगा। मैं तो वही लाइव एग्जांपल देख पा रहे होगे, ठीक है, एकदम हेल्दी सा, तो थोड़ा थोड़ा और भी लोग हेल्दी हैं, ठीक है। तो इसीलिए तो उस टाइम पे फिर एब्जॉर्प्शन का लेवल एकदम बढ़ जाता है, जो खाओगे तुरंत लगेगा शरीर में, ठीक है। तो अच्छा, तो अब मान लो एब्जॉर्ब हो गया पूरे बॉडी पार्ट तक, तो अब बताओ जितना भी खाना एब्जॉर्ब हुआ है वो हर एक सेल तक एंटर करेगा या नहीं करेगा? हर सेल के अंदर एसिमिलेट होना है या नहीं होना है? मेरा ये हाथ है, देख रहे हो भाइयों बहनों, तो ये जो हाथ है, ये नहीं कह रहा मैं कांग्रेस को वोट दूं, मैं बता रहा हूँ कि ये जो हाथ है मेरा, तो हर एक सेल है यहाँ पे बहुत सारे, तो हर सेल के अंदर खाना जाएगा नहीं जाएगा? हर एक सेल के अंदर एंटर करेगा नहीं करेगा? ऑब्वियसली करेगा। तो दिस इज कॉल्ड एसिमिलेशन, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड एसिमिलेशन। जब एब्जॉर्ब फूड हर एक सेल के अंदर एसिमिलेट करे, एंटर करे, दिस इज कॉल्ड एसिमिलेशन। अच्छा, तो जितना भी तुमने खाना खाया था बताओ सारा का सारा एब्जॉर्ब होता है या सिर्फ कुछ पोर्शन होता है?
सर कुछ पोर्शन ही अब्जॉर्ब होता है।
इसलिए ऑब्जर्व होता है।
हाँ, तो बाकी जो एब्जॉर्ब नहीं होगा, बाकी जो अनएब्जॉर्ब रह जाएगा, तो फिर उसको ऑब्वियसली बॉडी से बाहर निकालना होता है, राइट? तो बॉडी से बाहर भी निकलता है तो हम सॉलिड वेस्ट को डिस्चार्ज कर देते हैं, right? This is called egestion, ठीक है भाई। तो ये जो भी हमारे पास होता है NUTRITION, ये 5 स्टेप में डिवाइड होता है। खाने को ठीक माउथ में लेना, दिस इज कॉल्ड इंजेशन। माउथ से पूरे का पूरा इंटेस्टाइन तक डाइजेशन चलना, कॉम्प्लेक्स से स्मॉल, ठीक है। और एब्जॉर्प्शन क्या होता है, उसको डाइजेस्टिव फूड को एब्जॉर्ब करवा लेना बॉडी में। फिर एसिमिलेशन, हर एक सेल तक फूड का एंटर करना, और जो अनएब्जॉर्ब रह जाता है, जो एब्जॉर्ब नहीं होता, फिर उसको हम बॉडी से बाहर निकालते हैं, दिस इज कॉल्ड इजेशन, ठीक है एवरीबॉडी, किसी को भी कोई डाउट है?
सर ये अमीबा का ही है ना? सर आपका माइक ऑफ है।
हाँ, क्या कह रहे हो? यस यस यस, क्या कह रहे थे अभी?
सर ये अमीबा का है या फिर ह्यूमंस का?
नहीं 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 नहीं, ये, ये जनरल स्टेप्स हैं, अमीबा के अंदर भी है, ह्यूमन के अंदर भी है। मतलब जब भी NUTRITION होता है ना, तो का-, नैतिकता के आधार पर, मोरल वैल्यू पर ये स्टेप होने चाहिए। अगर किसी के अंदर नहीं है तो इसका मतलब कुछ कमी है, ठीक है। तो न्यू-, NUTRITION के ये बेसिकली 5 स्टेप माने जाते हैं, ठीक है प्यारे प्यारे बच्चों।
तो पार्थ, हे वत्स, तुम ये बताओ इंजेशन का मीनिंग क्या होता है?
Yes sir.
इंजेशन का meaning.
Sir engulfing of food.
Very good, शाबाश। ये सब चीजें मैं लिखवाऊँगा, चिंता मत करो। बाकी नोट्स तो तुम्हें दिए ही जाते हैं ऑफ कोर्स, ठीक है। तो देखो अभी, अभी जो तुम नोट्स बनाते हो ना, उसमें तुम्हें कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिखना होता, क्योंकि नोट्स तुम्हें मैं ऑलरेडी देता हूँ, तो तुम्हें सिर्फ वो ही लिखना होता है जो मैं बोर्ड पे लिख रहा हूँ, सिर्फ, सिर्फ जो मैं बोर्ड पे लिख रहा हूँ, ताकि जब भी मान लो कभी भी कोई ऐसा टेस्ट हो तो तुम क्विकली रिवाइज करो बस। नोट्स तो तुम्हें मिलते ही हैं एकदम डिटेल पे पढ़ने के लिए, ठीक है एवरीबडी। तो अभी बस समझना है क्लास के अंदर, क्लास के अंदर समझना इंपॉर्टेंट है। नोट्स तो तुम्हें मिलते ही हैं, सब कुछ तो तुम्हें मिलता है, बताओ आजकल तो ऐप है, सब कुछ है तुम्हारे पास, रिकॉर्डिंग भी है तुम्हारे पास, तो और क्या चाहिए तुम्हें मित्रों, ठीक है। तो यस शोएब, डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन से या स्टमक से या फिर कहीं और से?
सर डाइजेशन तो सबसे पहले स्टोमक से स्टोमक से स्टार्ट होता है सर।
अच्छा, वेरी गुड।
नहीं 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 माउथ से सॉरी सर।
हाँ, माउथ से ही होता है ना, अभी तो एग्जांपल लिया था कि जैसे ही हम माउथ में डालते हैं तो सल-, दांत से कट करोगे, सलाइवा निकलेगा, तो वही एकदम डाइजेशन स्टार्ट हो चुका है वहां पे, ठीक है भाई, ओके।
Yes sir.
तो यस राशि बेन, ये बताओ, ये what do you mean by the assimilation? Rashi, what's your Rashi, ए तो बताओ राशि, राशि मत बताना, एसिमिलेशन क्या होता है ये बताओ। अरे
तो कोट करना भूल गई।
वेरी गुड, नोट करना भूल गई या फिर सुनना भी भूल गई? यही होता है बच्चे, जो, जो, जो बच्चे ध्यान से नहीं सुनते। प्रथम मित्तल, प्रथम है, प्रथम ये एसिमिलेशन मैंने क्या बताया अभी?
Yes sir.
एसिमिलेशन ही है इसमें जो लोगों को समझ नहीं आता, इसलिए मैं जानबूझ के वही पूछ रहा हूँ।
Sir may I?
No, not now. Yes Pratham Mittal, quit भी कर सकते हो कि हम सर क्विट करता हूँ, मैं नहीं बता पाऊँगा। श्रेय श्रेया गुप्ता, श्रेय गुप्ता, श्रेय गुप्ता, मेरी नाक कटवा दी पूरे बैच के सामने, पूरे भरे साम्राज्य के सामने।
सर मैं।
खुशी, तुम्हें पता है एसिमिलेशन क्या होता है?
Yes, sir.
बताओ क्या बताया मैंने अभी एसिमिलेशन के बारे में।
Sir, when the food is absorbed after digestion, then it is assimilated to the body parts.
hmm,
This is
very good, शाबाश भाई। एब्जॉर्प्शन हो चुका है डाइजेशन से, स्टमक इंटेस्टाइन से, खून ने सारा का सारा फूड एब्जॉर्ब कर लिया, सारा नहीं कुछ पोर्शन, तो अब तुम्हारे हर सेल के अंदर जाएगा ना। शिवांग बहुत स्मार्ट लग रहे हो, वेरी गुड, ठीक है। तो अब हमारे पास हर सेल के अंदर वो एसिमिलेट होगा, ठीक है। तो बस उसी तो एसिमिलेशन बोलते हैं। और जो अ, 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 एब्जॉर्ब नहीं होता है फिर उसका डाइजेशन हो जाता है, ठीक है।
Got it everybody? क्या कर रहे हो भाई तुम लोग, सो रहे हो क्या सारे बच्चे? जो बच्चों ने वीडियो ऑन नहीं कर रखे, जिन बच्चों ने वीडियो ऑन कर रहे हैं वो तक सो रहे हैं, तो फिर जिन्होंने नहीं ऑन करी है उनका वो क्या क्या कर रहे होंगे, I can imagine. कोई वॉशरूम में होगा, कोई किचन में होगा, कोई चाय बना रहा होगा, कोई अपने नेल पॉलिश लगा रहा होगा, कोई अपने बाल बना रही होगी कि यार मेरे बाल थोड़े से घुघराले हो गए हैं, यार तेरा ये नेकलेस बहुत अच्छा लग रहा है, मैं ले लूँ क्या, ये सब बातें कर रहे होगे जरूर। लड़के भी हैं यहाँ पे कि भाई तेरा हेयर स्टाइल बहुत अच्छा लग रहा है, फिर शिवांग ऐसे ऐसे कर रहा है, सब पता है मुझे किस टाइप की बातें होती हैं कि एक बार प्लीज हंस के दिखा दो, बहुत अच्छे लग रहे हो, फिर वो हंस के दिखाता है। दिख रहा है मुझे सब कुछ, पर्सनल चैट पे बातें होती नहीं है क्या? मुझे सब पता है क्लास के अंदर क्या क्या बातें होती हैं एक दूसरे से। बदतमीज बच्चे। अगर किसी ने नहीं बताया तो ध्यान रखना, सीधे ऐप पे है, ऐप से सीधे कंप्लेंट भेजी जाएगी।
सर
हाँ
सर अनम्यूट कर लूँ?
अनम्यूट कर लूं?
सर आपने सर आपने मुझे अनम्यूट के लिए वो बोला था ना, अनम्यूट करने के लिए दो बार आपने।
मैंने म्यूट है नहीं तो?
हाँ सर मैं पहले से म्यूटेड था पर सर मैसेज आ रहा था कि अनम्यूट करना है मुझे।
ओह सॉरी यार, गलती से हो गया होगा, वरना मैं ऐसा मैं कभी नहीं करता किसी को।
हाँ।
सॉरी सॉरी यार।
ठीक सर।
भाई अगर कभी ऐसा हो जाए तो बता देना, क्या पता गलती से तुमको सजा मिल जाए और तुम कहो कि बताओ सर ने क्या क्या दुश्मनी है मेरे से। ऐसा कुछ नहीं है, गलती से हो गया होगा। ठीक है भाई, ओके। अब बताएगी श्रुति बानी। श्रुति, मैंने दो टाइप के NUTRITION बताए थे, ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक। तुम बता सकती हो हेटरोट्रॉफिक क्या होता है?
सर हेटरोट्रॉफिक वो NUTRITION होता है जिसमें ऑर्गेनिजम्स दूसरे ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड होते हैं।
वेरी गुड, शाबाश, ठीक है, वेरी गुड, शाबाश, मजा आ गया। अब एक बात बताओ, होलोजोइक क्या होते हैं फिर?
सर होलोजोइक ऑर्गेनिजम्स वो होते हैं जिनका वेल डिफाइंड माउथ होता है और वो कॉम्प्लेक्स फूड स्ट्रक्चर्स खाते हैं।
Okay, very good. वैसे मनमोहन सिंह जी तुम्हारे रिलेटिव्स में आते हैं क्या? जस्ट आस्किंग, क्योंकि तुम्हारा बोलना बिल्कुल ना मनमोहन सिंह से मैच करता है हल्का हल्का। वो भी ऐसे बोलते थे कि हमारी सरकार में भ्रष्टाचार हो चुका है, इसलिए सौ सवाल के जवाब से अच्छी है। बिल्कुल ठीक है, चलो वेरी गुड। ओके भाई, तो हमने पांच स्टेप बता दिए हैं, इसलिए थोड़ा सा एक्टिव होके बोला करो, ठीक है एवरीबॉडी। एकदम ऐसे नहीं कि एकदम बिल्कुल शांत, बिल्कुल सही बताया है, लेकिन अगर इसी बताने में अगर एक्साइटमेंट भी आ जाए तो टीचर कितनी इंप्रेस हो जाएगी। देखो thirty out of thirty, sorry twenty out of twenty मिलेगा वाइवा के अंदर, ठीक है एवरीबॉडी। ओके, तो अब आते हैं AMOEBA के ऊपर। देखो मैंने तुम्हें बताया था होलोजोइक का मतलब क्या होता है। होलोजोइक का मतलब होता है जिसके पास वेल डिफाइंड माउथ हो। तो अगर किसी के पास वेल डिफाइंड माउथ नहीं है लेकिन वो माउथ जैसा स्ट्रक्चर बना रहा है, मतलब एक नकली माउथ बना रहा है, तो उसे भी हम माउथ ही मानेंगे, ठीक है प्यारे प्यारे बच्चों। तो AMOEBA क्या होता है? AMOEBA यूकैरियोटिक होता है, लेकिन बस सिंगल सेल होता है। तो इसके पास ना तो माउथ है, ना पेट है, ना कुछ है, ना टांग है, कुछ भी नहीं है इसके पास। तो इसके लिए ना एक मान लो यहाँ पे एक ऑर्गेनिक फूड रखा हुआ है, ये ये एक ऑर्गेनिक फूड है, एक कार्बन कंपाउंड का बना हुआ है। तो अब इसके पास माउथ तो है नहीं, तो ये क्या करता है, ये ना अपनी बॉडी को चेंज करता है थोड़ा, क्योंकि अपने साइटोप्लाज्म को मूव कर सकता है ऐसे ऐसे, ठीक है, इस तरीके से अंदर अंदर, जैसे गुब्बारा होता है, मान लो गुब्बारे के अंदर पानी ना मूव कर रहा है, तो पा-, गुब्बारा मूव करेगा तो तुम भी तो मूव कर, वो गुब्बारा भी तो मूव करेगा, तुम नहीं करोगे, गुब्बारा मूव करेगा। तो इसी तरीके से ये अपने साइटोप्लाज्म को मूव करवाता है, जिसे हम बोलते हैं साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। तो देखो ये है ना फूड पार्टिकल, तो ये इसको देख के ना अपना देखो ऐसा स्ट्रक्चर बनाता है एक ऐसा, देख पा रहे हो ऐसा ये। तो ये जो इसने एक स्ट्रक्चर बनाया है, इसको हम क्या बोलते हैं, जीडोपोडिया, एक नकली माउथ जैसा स्ट्रक्चर। जीडो मतलब फॉल्स, पोडिया का मतलब फीट, पैर। तो ये एक ऐसा स्ट्रक्चर बना है ताकि जल्दी से इसको इंगल्फ कर ले। देखो ऐसे इस तरीके से, मान लो यहाँ पे फूड रखा है तो ये अपना ऐसा स्ट्रक्चर बनाया और ऐसे करके अंदर ले जाएगा इसको, ठीक है। तो इसे बोलते हैं जीडोपोडिया। तो जैसे ही इसको अंदर ले जाएगा ना, अब अंदर डाइजेस्ट सिस्टम तो है नहीं, तो इसके अंदर ना ये जो फूड पार्टिकल है ना, तो ये इसके ऊपर ऊपर कौन सा स्ट्रक्चर बन जाता है, वैक्यूल। इसे हम बोलते हैं वैक्यूल। तो ये वैक्यूल ही इसका एक डाइजेस्टिव सिस्टम जैसा काम कर रहा है। देखो सारी बातें फुलफिल हो रही हैं, लेकिन दूसरे तरीके से, नकली स्ट्रक्चर बना के ये कर रहा है ये सब। देखो माउथ बनाया, नकली माउथ, वैक्यूल बनाया जो डाइजेस्टिव सिस्टम जैसा काम कर रहा है, इसका एब्जॉर्प्शन भी इसी से हो जाएगी, ठीक है। और जैसे ही इससे ये वेस्ट निकल जाएगा, ये तो न्यूक्लियस है ही है, न्यूक्लियस होता है ना, और फिर जब ये एब्जॉर्ब हो जाएगा फिर ये इस वेस्ट को वैसे ही बाहर निकाल देगा, ठीक है, न्यूट्रिशन ले लेगा और ये वेस्ट को ऐसे बाहर निकाल दिया, ठीक है, बॉडी से, यही स्ट्रक्चर बना के एंड में ले जाके। तो ये हमारे पास क्या है, अमीबा के अंदर भी इस तरीके से तुम्हें डायग्राम याद रखना है, ठीक है एवरीबॉडी। तो अमीबा के अंदर भी इंजेशन होता है, वैक्यूल के अंदर डाइजेशन होता है, उसी को ये एब्जॉर्ब करता है। और फिर भाई ये तो एक ही सिंगल सेल है, तो एसिमिलेशन थोड़ा सा होता है बस, उसी में एनर्जी बढ़ जाती है पूरे सेल में, और फिर ये उसी को बाहर निकाल देता है इजेशन के थ्रू। क्या इसके पास कोई रियल माउथ होता है? Real mouth,
No sir.
लेकिन क्या नकली माउथ होता है?
Yes sir, pseudopodia.
Very good, तो no real mouth is present, ठीक है।
बढ़िया।
अच्छा, इंजेशन किस स्ट्रक्चर से होता है?
Sir ingestion pseudopodia की मदद से ही होता है।
ingestion, वेरी गुड, शाबाश। सो इंजेशन अकर्स थ्रू जीरोपोडिया, तो थ्रू दी जीरोपोडिया, ठीक है। और जो ये फो-,
सर ये डायग्राम बनाना था।
मैं आपको फिर से एक बार आह्वान करता हूँ कि जितनी भी चीजें मैं बोर्ड पे लिख रहा हूँ वो आपको सब कुछ लिखना है,
नहीं सर, मैं बस कंफ्यूज हूँ कि ये ये भी बनाना था सर, मतलब बनाया नहीं।
सब कुछ बनाना है, सब कुछ, सब कुछ बनाना है, ठीक है। जितनी भी चीजें बोर्ड पर हैं वो सब आपको नोट डाउन करना है, सब कुछ ए टू जेड, ठीक है। बस ये जो वीडियो साइड में तुम देख पा रहे हो इसको छोड़ के बाकी जो सब बोर्ड पे है, तो जीरो पूरी ये हो गया। और जो फूड इंगल्फ होता है बताओ, तो वो एक स्ट्रक्चर के अंदर आ जाता है, उस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? Food is
vacuole.
Sir वैक्यूल कहते हैं।
vacuole बोलते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। और वो इसका डाइजेस्ट सिस्टम जैसा काम करता है, right. So food is engulf, gets captured in, gets captured In food vacuole. I know थोड़ा सा स्पेस कम पड़ गया, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कैप्चर्ड इन फूड वैक्यूल। ठीक है प्यारे प्यारे बच्चों, तो ये अमीबा का एक पूरा का पूरा प्रोसेस है। ये वेस्ट निकल गया यहाँ से, तो सब लोग ध्यान रखेंगे जिस तरीके से पार्टिकल इसने एब्जॉर्ब किया था उसी तरीके से इसको ये अपना, अ, वो भी कर देगा, बाहर भी निकाल देगा। ठीक है, गॉट इट एवरीबॉडी? देखो अब कुछ लोग कहते हैं कि सर तो ये खाने का डाइजेशन कैसे हुआ। देखो जो ये वैक्यूल होता है ना, जब एब्जॉर्प्शन की बात आती है, एसिमिलेशन की बात आती है, तो ये फूड वैक्यूल ना लाइसोसोम के साथ भी कंबाइन होता है, एक चीज याद रखेंगे। तो लाइसोसोम क्या करता है, उसके फूड को ना ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है, क्योंकि उसके पास एंजाइम होते हैं। एंजाइम हमेशा चीजों को तोड़ने का काम करते हैं। नाइन्थ क्लास में पढ़ा था ना, lysosome is called suicidal bag. तो ये फूड वैक्यूल लाइसोसोम के साथ कंबाइन करते हैं और एंजाइम के थ्रू ये फूड पार्टिकल थोड़ा सिंपल बन जाता है। ठीक है, और फिर साइटोप्लाज्म और डिफ्यूजन के, साइटोप्लाज्म में डिफ्यूजन होता है जिससे ये फूड को एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, तो ये सब चीजें याद रखनी है। तो क्या इसके अंदर एज सच, अ, मतलब जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो वैक्यूल के अंदर ही रह जाएगा और बस प्लाज्मा मेम्ब्रेन की हेल्प से वो फूड बाहर निकल जाएगा। तो इजेशन कैसे होता है अमीबा के अंदर? With the help of plasma membrane, ये जो आउटर लेयर है। वेस्ट निकालने के लिए जीरोपोडिया नहीं बनता, बस ये कोने कोने में जाएगा और प्लाज्मा मेम्ब्रेन उसे बाहर कर देता है। तो वैक्यूल जो होता है, फूड वैक्यूल, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज होके सीधे स्ट्रक्चर को बाहर निकाल देगा, जो जो वेस्ट है। देखो ये फूड वैक्यूल है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, तो फूड वैक्यूल आएगा कांटेक्ट में प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ और एकदम से उस वेस्ट को बाहर निकाल देगा। ठीक है everybody, to eliminate the waste. So can we say food vacuole fuses with the plasma membrane to eliminate the waste, right? अच्छा, तो जो इसने फूड पार्टिकल लिया था तो कुछ अमाउंट ऑफ अनडाइजेस्टेड वेट तो रह ही जाएगा या पूरा खाली हो जाएगा वैक्यूल? जैसे तुम पूरा खाना खाते हो तो कुछ परसेंट एब्जॉर्ब होता है, तो उसी तरीके से वैक्यूल इसका डाइजेस्टिव पार्ट है, तो क्या सारा का सारा फूड ये अमीबा ले जाएगा या कुछ ना कुछ अनडाइजेस्टेड रह जाएगा वैक्यूल में?
सर कुछ अनडाइजेस्टेड रह जाएगा।
कुछ अनडाइजेस्टेड रहेगा।
ऑफ कोर्स कुछ ना कुछ रह जाएगा ऑब्वियसली। ठीक है एवरीबॉडी, तो ये था हमारे पास अमीबा के बारे में। तो अमीबा के बारे में किसी को भी कोई डाउट है एवरीबॉडी? यस शिवांग।
सर ये वैक्यूम कैसे बनाता है?
वे, यार बिना डाइजेस्टिव सिस्टम के कैसे करवाओगे बताओ? वैक्यूल एक तरह से इसका डाइजेस्टिव सिस्टम की तरह काम कर रहा है ना, इसीलिए। ठीक है, क्योंकि इसके पास खुद कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है ना, क्योंकि ये अभी सिंगल सेल ही है। हमारी बॉडी में तो बहुत सारे सेल मिलके, टिश्यू मिलके डाइजेस्टिव सिस्टम बना देते हैं, ऑर्गन मिलके, लेकिन ऐसा इनके पास तो ऐसा कोई फिनोमेना ही नहीं है। ठीक है, ओके। ऐसे ही बस पैरामीशियम का स्ट्रक्चर याद रखना, एक पैरामीशियम भी होता है ना, सुना होगा। तो इसके पास ये सीलिया होते हैं, सीलिया। तो ये सीलिया क्या करते हैं, सीलिया फूड पार्टिकल को कैप्चर करते हैं और ये फिर एक सीलिया से दूसरे सीलिया को फूड ट्रांसफर करते हैं और फाइनली अपने माउथ के अंदर ये इंगल्फ कर लेते हैं। और वही सेम प्रोसेस होंगे फिर, तो फूड एब्जॉर्ब होगा, ठीक है, और वेस्ट निकाल दिया जाएगा। ठीक है, बस फर्क क्या है कि ये जीरोपोडिया नहीं बनाते, बस ये सीलिया के थ्रू फूड को एक दूसरे से ट्रांसफर करवाते हैं, राइट, और माउथ को माउथ से अंदर ले लेते हैं।
तो ये किस तरीके से फ़ूड को, अगर फ़ूड इनके सीलिया के अंदर आ गया, ठीक है, तो ये एक से दूसरे इसके अंदर देते रहेंगे और फाइनली माउथ के अंदर इनटेक कर लेंगे, ठीक है, गॉट it. और फिर वेस्ट को निकाल देंगे वही प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू। तो ये हमारे पास क्या होता है, इसे हम बोलते हैं पैरामीशियम। तो पैरामीशियम भी एक सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, जो कि सिंगल सेल का बना होता है। बट पैरामीशियम के अंदर जीरोपोडिया हेल्प करते हैं फ़ूड को लेने में या सीलिया?
सीलिया।
सीलिया।
Sir Syria.
सीलिया का मतलब क्या है, ये जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, हेयर लाइक जैसे तुम्हारे बाल बने हुए हैं, ठीक है, देख रहे हो पार्थ के ऊपर, तो ये बहुत सारे क्या है, सीलिया जैसा स्ट्रक्चर माना जा सकता है। तो एक बाल दूसरे बालों को क्या दे रहा है, खाना दे रहा है, तो इस तरीके से। तो भाई ये तो था हमारे पास, सब लोग जान गए कि ये पैरामीशियम क्या क्या क्या
सर ये भी बनाता है, ये भी अपना फेक माउथ बनाता है सर।
नहीं भाई, इसका माउथ है ऑलरेडी, इसकी ओपनिंग है एक, एक स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है, इसका माउथ नहीं बनेगा, वो तो उसमें बना था अमीबा में, क्योंकि खाने को अंदर लेना था, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पे आ रहा है, सारे बच्चे ध्यान सुनेंगे, अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, और वो है हमारे पास ह्यूमन बीइंग। तो अब हमारे पास ह्यूमन बीइंग आ रहा है, ठीक है, तो NUTRITION IN HUMAN BEING अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, सब लोग ध्यान से सुनेंगे। तो ह्यूमन बीइंग के अंदर अगर हम बात करें तो कौन सा वाला मोड ऑफ NUTRITION होता है, autotrophic, heterotrophic?
Heterotrophic.
Heterotroph.
Very good, ठीक है। तो अब हम अपना ह्यूमन बीइंग के बारे में स्टार्ट कर रहे हैं, तो देखो भाई एक रफली स्ट्रक्चर मैं बनाऊँगा, ठीक है। और हेटेरोट्रॉफिक के अंदर भी हमारे पास तुम लोगों को पता है एक चीज,
Sir holozoic.
हम्म, ठीक है। तो देखो तुम लोगों को पता है कि हमारा माउथ है यहाँ पे, ठीक है, माउथ से हमारे पास ये ईसोफेगस आ जाएगी, ईसोफेगस के बाद हमारे पास क्या होता है, स्टमक होता है, इजंट it. तो स्टमक के बाद हमारे पास ये, अब, अब यहाँ से रफली है, ठीक है, स्ट्रक्चर, क्योंकि मुझे बस समझाना है अभी, तो मैं तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो ये हमारे पास क्या है, एक small intestine, small intestine length के अंदर काफी बड़ा होता है, ठीक है, रिमेंबर that. Small intestine के बाद ये यहाँ से स्टार्ट हो जाता है मेरे पास लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। तो ये हमारे पास यहाँ से हो जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन, डायमीटर को देखते हुए ये होता है हमारे पास। तो ये हमारे पास लार्ज इंटेस्टाइन है और यहाँ पे ये हमारे पास फिर यहाँ पे आ जाती है ये एनस, ठीक है। तो ये हमारे पास एक पूरा, और यहाँ पे हमारे पास क्या होता है प्यारे बच्चों, इस साइड होता है हमारे पास लीवर और यहाँ पे हमारे पास होता है पेनक्रियाज, जिसकी सिक्रीशन सीधे सीधे जाती है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, ठीक है, यहाँ से। तो देखो ये हमारे पास एक रफ डायग्राम है, ठीक है, ये I know ये थोड़ा सा ज्यादा फूल गया है, कोई बात नहीं, ठीक है, थोड़ा सा हेल्दी है ना ये, इसलिए। तो ये हमारे पास माउथ है, सब लोगों को पता है, ठीक है। माउथ के अंदर टीथ होते हैं और माउथ के अंदर ही हमारे पास क्या होते हैं, सलाइवरी ग्लैंड्स भी होती हैं, तुम लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा, ठीक है। ये मेरे पास क्या है, ईसोफेगस। ईसोफेगस को हम फूड पाइप भी बोलते हैं, oesophagus food pipe, this is stomach. Oesophagus के बाद क्या आता है, स्टमक आता है। ये मेरे पास है पेनक्रियाज, Pancreas, this is liver, ये मेरे पास है स्मॉल इंटेस्टाइन, जो ऊपर ऊपर का पार्ट है ना, ये पूरा का पूरा सबसे बड़ा पार्ट, ये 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 पूरा का पूरा स्मॉल इंटेस्टाइन कहलाता है। स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन इसलिए स्मॉल इंटेस्टाइन होता है क्योंकि उसकी डायमीटर कम होती है, रेडियस कम होती है, लेंथ में लेकिन बड़ी होती है। और ये वाला पूरा का पूरा है लार्ज इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन और ये लास्ट में हमारे पास जिससे हम वेस्ट को बाहर निकालते हैं, दिस इज कॉल्ड एनस, ठीक है। तो ये हमारे पास पूरा का पूरा एक सिस्टम है, DigesTIVE SYSTEM HUMAN BEING का। तो माउथ, ईसोफेगस, स्टमक, पेनक्रियाज जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एंटर कर रही है, ये लिवर भी पेनक्रियाज के अंदर एंटर कर रही है। स्मॉल इंटेस्टाइन, ये बड़े बड़ा डायमीटर का लार्ज इंटेस्टाइन, और जो एंटर कर रहा है फाइनली एनस में, ठीक है। तो ये मेरे पास पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर है, ठीक है। जो भी वेस्ट होता है वो टेम्पररीली तुम्हारे इस रेक्टम के अंदर स्टोर रहता है, ठीक है, जब तक कि पूरा ये फुल नहीं हो जाता, फिर तुम वेस्ट को बाहर निकालते हो। तो this is also called rectum. ये लार्ज इंटेस्टाइन का लास्ट वाला पार्ट होता है रेक्टम। वैसे लार्ज इंटेस्टाइन के फाउंडेशन में पढ़ते हैं बच्चे, लार्ज इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, सीकम, कोलोन, रेक्टम। ऐसी स्मॉल इंटेस्टाइन के भी तीन पार्ट होते हैं, ड्यूोडेनम, जेजुनम, इलियम, लेकिन वो तुमको नहीं करना अभी, तो इसलिए तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ऐसे स्टमक के भी तीन पार्ट होते हैं, पाइलोरिक, फंडक, कार्डियक, लेकिन वो तुम्हें करना नहीं है, तुम्हें सिर्फ अभी इतना ही याद रखना है। तुम इतना कर लो वही बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो माउथ हो गया, ईसोफेगस का एक और नाम होता है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं फूड पाइप, ठीक है। एवरीबडी याद रहेगा। तो माउथ के अंदर आप लोगों को पता है कि माउथ के अंदर हमारे पास क्या देखी जाती है, माउथ के अंदर हमारे पास टीथ होते हैं, एम आई राइट। और क्या होता है हमारे पास, सलाइवरी ग्लैंड्स। तो हमारे माउथ के अंदर तीन टाइप के सलाइवरी ग्लैंड मिलती हैं, सबलिंगुअल, सबमैंडिबुलर एंड पैरोटिड, ठीक है। तो सबलिंगुअल, पैरोटिड एंड सबमैंडिबुलर, तो ये तीन टाइप की सलाइवरी ग्लैंड हमारे पास मिलती हैं। और इन सलाइवरी ग्लैंड का क्या काम होता है, वो सलाइवा निकालना। वो जो लिक्विड लिक्विड होता है ना, कभी डॉग को देखा है, डॉग मान लो फूड तुम खा रहे हो तो डॉग्स के माउथ से वो सलाइवा गिर, गिर जाता है। कभी कभी कुछ बच्चों के मुंह से भी गिरता रहता है ना, देखा होगा छोटे छोटे बच्चे, मान लो तुमने छोटे बच्चों को लिया, ए, तुम खिला रहे हो उसे, और फिर अपना यहाँ पे देखना टी शर्ट को, तो यहाँ पे वो गीला गीला कर देता है अपने मुंह से, तो वो क्या है, वो सब सलाइवा ही तो होता है, कह रहे हैं यार क्या कर दिया इनने, ठीक है। तो वो, और बच्चा तो वैसे, और उसमें दूध भी आया है, फिर तो वो वाइट वाइट भी हो जाएगा, ठीक है। तुमको कोई दही कहाँ से आई, तो वो दही कहाँ से आई है तुम लोगों को पता ही है, ठीक है। तो इसीलिए ये हमारे पास क्या होता है, तीत और सलाइवरी ग्लैंड, ये माउथ में होता है। तो ये पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर है। एवरीबडी एनी डाउट, मतलब एनी डाउट क्या, ये तो याद ही करना होगा तुम लोगों को। तो यस, सब लोग एकदम प्रैक्टिस जल्दी से इसे बनाए फटाफट।
सर हो गया।
तो देखो अब हमारे पास ये ह्यूमन का पूरा का पूरा एक DigesTIVE SYSTEM है, ठीक है। मैं एक बार इसका डायग्राम भी, तो चलो मैंने अभी रफली बनाया है, मैं इसका एक पिक्चर तुम लोगों को दिखा भी देता हूँ थोड़ा सा, ताकि तुम्हें हेल्प मिल जाए। Just give me one minute.
तो घर से थोड़ा सा प्रॉपरली और अच्छे से बना के लाओगे तो मुझे, मतलब मुझे क्या, तुमको, तुम्हारे लिए थोड़ा फायदेमंद होगा, ठीक है। तो देखो भाई, सबसे पहले मान लो अगर मैंने खाना खाया तो ऑब्वियसली वो कहाँ पे जाना चाहिए, माउथ में। तो मा-, माउथ को ही हम लोग क्या बोलते हैं, this is called buccal cavity, ठीक है। तो माउथ को हम लोग क्या बोलते हैं, बक्कल, ठीक है। तो ये सब लोग अपना जरा राइट साइड में देखना है स्क्रीन के, तो जूम भी कर सकते हो आप लोग। देख रहे हो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर एक राइट साइड में, एवरीबडी, क्या नहीं दिख रहा है क्या?
वो दिख रहा है। सर दिख रहा है सर
सर दिख रहा है।
ठीक है, तो ये हमारे पास बहुत सारे टाइप के स्ट्रक्चर्स है, तुम देख सकते हो।
दिख रहा है।
ये माउथ हो गया, सलाइवरी ग्लैंड, ईसोफेगस, ठीक है, ये anus, rectum, ileum, colon. Ileum colon जैसे कि मैंने बताया कि स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, ड्यूोडेनम, जेजुनम, इलियम। और ऐसी लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट होते हैं सीकम, कोलोन, रेक्टम, अगर किसी ने सुना हो तो। पर तुम्हें इतना करने की जरूरत नहीं है, अभी तुम टेंथ में ही हो ना, तो अभी तुम्हें बस बेसिक बेसिक पढ़ना है, कोई ज्यादा डिटेल में नहीं करना है, ठीक है एवरीबडी। तो ये हमारे पास कुछ स्ट्रक्चर्स हैं जो तुम्हें याद रखने हैं। तो ये मेरे पास क्या है, एक, आ, पूरा का पूरा digestive system के बारे में। I hope it is clear to everybody. तो देखो भाई, अब अगर मैं इसी के अंदर, आ, ये दिखाऊंगा कि किस तरीके से हमारे पास ये पैटर्न चलता है। सब लोगों ने डायग्राम बना लिया है एवरीबडी? शोएब, श्रुति, Ayushman,
Yes sir.
No sir.
यूरोस्वती, राशि, कोई डाउट है क्या? अनुश्री, प्रथम, पेन, ओके।
No sir. बना रहा था।
तो सबसे पहले हमारे पास है माउथ, ठीक है। माउथ से, अब माउथ के अंदर ही ये जो मेरे पास पूरा पूरा स्ट्रक्चर है जहाँ पे टीथ है।
सर मैं बना रहा था।
अच्छा अच्छा, बनाओ बनाओ, बिल्कुल बनाओ, ठीक है, दिख तो रही है। तो माउथ के बाद ही पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है जहाँ पे खाना पूरा का पूरा तुम क्रश करते हो, पूरा लिक्विड सा भर जाता है ना माउथ के अंदर। जब, जब खाना तुम खा रहे हो और तुमने ए, तुमने आधे मिनट तक माउथ के अंदर ही रखा है, उसे काट रहे हो, तुम चबा रहे हो और उसे फिर बाहर निकाल दो, तो क्या वो सेम वैसा ही दिखता है जैसा वो पहला था? क्या वो सेम
नो सर।
No sir.
नहीं, अजीब सा दिखता है ना, एकदम पिलपिला सा, चिपचिपा सा एकदम, तुम्हें मे भी अच्छा लगता हो वो। तो उसे हम बोलते हो, वो सब जो किया है वो बक्कल कैविटी ने किया है। तो बक्कल कैविटी के अंदर जो तीत होते हैं, ठीक है, और जो पूरा का पूरा, अ, मतलब जो सलाइवा निकल के आता है लिक्विड सा गीला गीला, ठीक है, तो वो बक्कल कैविटी उसको बोलस बना देता है। तो जब खाना पूरा का पूरा तुम चबा डालते हो एकदम बुरी तरीके से, ठीक है, शक्ल का बिल्कुल एकदम चबा डाला तुमने उसे, छोटे पार्टिकल में उसे बाहर निकाल दो, एकदम गटकने से पहले बाहर निकाल दो, तो उसे बोलते हैं बोलस, बोलस, ठीक है। अच्छा देखो, एक ना यहाँ पे हमारे पास जैसे तुम इंगल्फ करते हो ना, तो यहाँ पे होती है फेरिंग्स। ये फेरिंग्स ऐसी ट्यूब है जो तुम देखो, तुम तुम्हारा तुम्हारी ये जो है ना, ये तुम्हारी ये बोलने वाली ट्यूब, ये तुम्हारी फूड पाइप। तो बोलने वाली पाइप और फूड पाइप ना एक जगह पे ना यहाँ पे कॉमन होती है। कॉमन होने के बाद वो अलग-अलग जाती है। इसलिए लोग बोलते हैं खाते टाइम बोलना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि तुम खाते हो ना तो ये क्लोज होनी होती है फूड, वो, अ, एयर पाइप। अगर तुम्हारा खाना मान लो एयर पाइप में चला गया, फिर तुम्हें धसका लगता है, चोकिंग हो जाती है, खांसी खांसते हो ना <coughs> एकदम गले में पानी लाओ पानी लाओ, क्योंकि तुम खाते खाते बोलते हो, फिर घर वाले बोलते हैं don't speak while eating, खाना खाते टाइम बोलते हैं, समझ नहीं आता तुम्हें एक बार की, तो इसलिए ऐसा होता है। या तुम बोलने की कोशिश करो तो वो एकदम एयर पाइप खुल जाती है, तो खाना फिर एयर पाइप में चले जाता है। कुछ बच्चे कहते हैं अरे कहीं पे भी जाए, जा तो अंदर ही रही है। भाई ऐसा नहीं होता है, फिर वो दूसरे सिस्टम में चली जाएगी और उसका लंग के अंदर क्या काम है भाई? कोई बोलेगा लंग तो फिर लंग डाइजेस्ट कर देगा। ऐसा थोड़ी होता है, कोई कुछ भी कर लेगा। मैं तुमको बोल दूं फिर प्रधानमंत्री बन जाओ, बन जाओगे? ऐसा थोड़ी होता है, जिसको जो नॉलेज होती है वो वही तो कर पाएगा। तो इसीलिए तो ये बंद हो जाती है, एक फ्लैप होता है जो उसको क्लोज कर देता है।
सर सर आप अनम्यूट करने के लिए बोल रहे हो फिर से?
हाँ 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 बोलो। यार पता नहीं यार ये क्या हो रहा है, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ सच में, कोई बात नहीं, ठीक है।
ओके सर.
तो ये फेरिंग्स है, फेरिंग के बाद तो, तो ये फेरिंग क्या है, एक कॉमन ट्यूब है। हम्म, तो ये कॉमन ट्यूब है जो कि फ़ूड और वॉइस बॉक्स दोनों के लिए होता है, ठीक है ना। मतलब खाने खाने वाली ट्यूब ये है और ये एयर पाइप है, वॉइस बॉक्स भी बोल सकते हो। तो ये कॉमन कॉमन स्ट्रक्चर जो है ऊपर, इसे फेरिंग्स बोलते हैं। फिर इसके बाद खाना जाता है पीछे की साइड और हम बोलते हैं आगे की साइड। तो खाना कहाँ जाना चाहिए, बैक साइड और फ्रंट साइड? खाना भाई ये common Back side जाना चाहिए ना, बैक साइड ही तो है ईसोफेगस।
Front side.
ये तो ट्रेकिया है आगे वाली, ये तो लंग्स में जा रही है और ये इंटेस्टाइन में जा रही है, तो पीछे ही जाना चाहिए ना इस तरीके से ऐसे, राइट। तो ये वाला तो इसलिए तो इसलिए ये एयर पाइप का स्ट्रक्चर क्लोज हो जाता है। तो इस एयर पाइप के स्ट्रक्चर क्लोज कौन करता है, एपिग्लॉटिस। तो एक ये फ्लैप होता है, ये ऊपर ऊपर का फ्लैप, और ये है एयर पाइप वॉइस बॉक्स। तो ये फ्लैप इसको क्लोज कर देता है जब तक तुम खाना खा रहे हो, ठीक है। तो जब तक तुम खाना खा रहे हो क्लोज हो जाएगा तो सारा खाना कहाँ जाएगा फिर, ऑब्वियसली फूड पाइप में जाएगा फिर। तो इसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस और इसको बोलते हैं glottis. So epiglottis cover the glottis portion, ताकि खाना किसमें ना जा पाए, तुम्हारे वॉइस बॉक्स में ना जा पाए। अगर चले गया तो फिर फंदा लगता है बहुत गंदा वाला, चोकिंग हो जाएगी, ठीक है। तो फेरिंग्स एक कॉमन ट्यूब है, एयर ट्यूब है या फूड पाइप है? फेरिंग्स, अरे बताओ।
सर एयर ट्यूब है।
अरे मैंने अभी बताया भाई।
Sir दोनों है।
हाँ फेरिंग्स दोनों है, और ये Pharynx उसके बाद दो हिस्सों में बढ़ जाती है और हमें इस साइड जाना है फूड पाइप में, तो ये इतना हिस्सा फेरिंग्स कहलाता है।
कॉमन ट्यूब है sir.
Pharynx is a common tube, okay. फिर इसके बाद ये बढ़ जाएगा तो जाएगा फूड पाइप में, और फूड पाइप को हम क्या बोलते हैं, ईसोफेगस, ठीक है। अच्छा ईसोफेगस से खाना कहाँ कहाँ जा रहा है जरा बताना एक बार। ईसोफेगस से, ये ईसोफेगस है ना,
सर वायरस से तो स्टोमक में जाएगा।
वेरी गुड, स्टमक में चला गया, ठीक है। स्टमक के बाद कहाँ पे जा रहा है,
सर स्टोमक के बाद वो स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा।
वेरी गुड, तो वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद कहाँ जा रहा है,
Large intestine.
Large intestine.
Very good, वो जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन में। और लार्ज इंटेस्टाइन के बाद कहाँ पे जा रहा है वो मेरे पास फाइनली रेक्टम से होते हुए, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट लास्ट वाला रेक्टम कहलाता है, और उसके बाद ये जा रहा है एनस के अंदर। Right everybody, this is the flow of food particles.
Yes.
अच्छा तो जब हम खाना खाते हैं तो वो, वो खाना क्या बन जाता है हमारे माउथ के अंदर, बताओ, बताया था मैंने उसका नाम, बोलस।
ठीक है? तो वो जो चिपचिपा सा लिक्विड लिक्विड सा गंदा गंदा सा जो होता है ना, एक बार बाहर निकालो दोबारा खा नहीं पाओगे, ठीक है? तो वो होता है बोलस। तो देखो अब हमारे माउथ के अंदर चार टाइप के टीथ भी होते हैं, हम साथ साथ पढ़ रहे हैं, तो उन लोगों का तुम्हें नाम पता होना चाहिए। इंसीजर, अभी मैं नाम लिखूंगा don't worry, canines, premolars, ये तुमने पहले पढ़ रखा होगा राइट, और मोलर।
Can I molar
तो ये हमारे पास हमारे माउथ के अंदर सलाइवरी ग्लैंड्स भी होती हैं और incisor, canines, premolars and molars होते हैं। देखो जब भी तुम्हें केला वेला खाना होता है, केला, तो तुम ऐसे खाते हो या फिर सीधा ही खाते हो डायरेक्टली? बताओ, टेढ़ा सीधा खाते हो?
सीधा सर सीधा।
सीधा ही
तो इसका मतलब ये जो आगे के आगे के जो ये दांत है मेरे टीथ, ये कटिंग करते होंगे ना, कटिंग। एप्पल खाते हो तो एप्पल कोई ऐसे खाता है कभी देखा है एप्पल, या सीधे खाता है?
सर सीधा।
सीधे खाता है सर।
तो सीधे, तो कैन वी से देयर जो हमारे आगे आगे वाले दांत है ना, ये इंसीजर होते हैं, इंसीजर। तो ये इंसीजर कैन वी से कि ये कटिंग करते होंगे, सिर्फ cutting,
Yes sir.
Cutting.
Yes sir.
अच्छा ये वाला जो एक दांत है, जो अभी शेर का भी दांत बड़ा होता है ना, ये वाला, ये बड़ा वाला तोड़ता नहीं है, फाड़ देता है, टीयर करता है ऐसे, क्रश, क्रश नहीं,
ये तोड़ता है सर ये ये तोड़ता है सर इसको
Yes, sir.
टीयर, टीयर। जैसे शेर भी अगर तुम्हारी, हाँ कैनाइन, तो ये कैनाइन क्या करता है, टीयरिंग करता है, एकदम छीलना, गन्ना, जैसे गन्ना खाया कभी किसी ने गन्ना, शुगर केन, तो
Can I?
यस सर।
ऐसे करके छीलते हो ना, ऐसे ऐसे, ये ये जो बड़ा वाला पैना दांत है, तो एक बार जीभ से फील करो, टंग से, ये पैना सा दांत होगा, देखो यहाँ पे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, एक ही है बस ये, देखो एक पैना सा थोड़ा सा। अरे कोई है कुछ अगर मेरे दांत ही नहीं है, मैं क्या करूँ, ठीक है।
हाँ सर है।
Yes sir.
कोई ऐसा तो नहीं है जिसके दूध के दांत है अभी भी, कि सर मेरे तो अभी दूध के ही दांत है, मैं तो अभी छोटा हूँ ना इसलिए, ठीक है। और कोई कह रहा है मेरे दांत ही नहीं है, टूट गए सारे, ठीक है, तो उनके लिए नहीं कर रहे हम, तो नॉर्मल बात कर रहे हैं, नॉर्मल लोगों से, ठीक है। तो ये कैनाइन है। और उसके बाद देखो ये जो पैने दांत के बाद है, देखो डबल डबल होने लगे होंगे तीत, देखो टंग से फील करो, पैने दांत के बाद देखो डबल डबल तीत होंगे।
Yes sir.
कुछ कोई ऐसा है कि सर मेरे तो नहीं है, हाँ ये मेरे साथ क्या हो गया, कोई है ऐसा बताओ, कोई बात नहीं, मैं कंप्लेन करूंगा फिर। यस ठीक है। तो ये जो डबल डबल तीथ है ना, तो इनको प्री मोलर्स और लास्ट वालों को बोलते हैं मोलर। तो ये लास्ट वाले ही सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही करते हैं क्रश, ग्राइंडिंग, बिल्कुल चबा डालते हैं, कहते हैं ना चबा डालूंगा छोड़ूंगा नहीं, लेकिन तो ये चबा डालना यही होता है लास्ट के तीत का, ठीक है। तो ये बिल्कुल एकदम क्रशिंग, ग्राइंडिंग, च्यूइंग, बिल्कुल एकदम तोड़ देना एकदम। तो ये काम किसका होता है, प्री मोलर्स एंड मोलर्स का। तो प्री मोलर्स एंड मोलर्स काफी स्ट्रांग होते हैं क्रश ग्राइंडिंग करने में, ठीक है भाई। तो ये खाने को बताओ, खाने का डाइजेशन माउथ से स्टार्ट हुआ या नहीं हुआ,
यस सर माउथ से हुआ।
Yes sir.
ठीक है। तो ये, अ, अब पूरा का पूरा नेक्स्ट क्लास में हम पूरा डाइजेशन पढ़ेंगे, ठीक है, कैसे कैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट डाइजेस्ट होता है। तो हम आज के लिए इतना ही स्ट्रक्चर कर रहे हैं, ठीक है भाई। तो आज हमने पूरा स्ट्रक्चर पढ़ा है, नेक्स्ट क्लास में पूरा का पूरा फंक्शन पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं चलो नेक्स्ट क्लास में।
Okay sir.
Bye bye, take care, और इसके टेस्ट के लिए अच्छे से तैयारी करो,
Thank you sir.
Thank you sir.
ठीक है। Bye bye everybody.
Okay bye sir.
Thank you, sir.